आज के दिन प्रभू ने मुझे बताया है कि वे आपके जीवन में हर प्रकार की अनुग्रया और हर प्रकार की आशिश को बढ़ाने जा रहा है विवस्था विवरण की पुस्तक साथ अध्याय और उसके तेरा पद में बाइबल कहती है परमिश्वर आप से प्रेम करेगा परमिश्वर आपको आशिश देगा परमिश्वर आपको बढ़ाएगा यह आपके लिए परमिश्वर की योजना है उसका प्रेम आपके जीवन भर आपके जीवन में बहता रहेगा और जब उसका प्रेम आप में बहेगा, तो यहन्ना एक अध्याय उसके सोलहपद के अनुसार आपके जीवन में एक के बाद एक आशिश बहती जाएगी जबहें आपको आशिश देगा तो एक के बाद एक बढहतरि आपके जीवन में आती चली जाएगी यही आपका भविश्य है यही आपका भविश्य है till now you may have not had any love in your life हो सकता है अब तक आपको अपने जीवन में किसी तरह का प्रेम नहीं मिला है you may have seen only curses हो सकता है आपने अब तक केवल श्राप देखे है you may have seen and experienced only losses हो सकता है आपने अपने जीवन में अब तक केवल हानियों का ही अनुभव गिया है लेकिन आज से पर्मिश्वर का प्रेम नदी के समान आपके जीवन में बहने जा रहा है यह अब तक बहता आया है लेकिन अब से आप इसका अनुभव करने पाएंगे और इसके द्वारा सारे श्राप तूट जाएंगे और आपके जीवन में एक के बाद एक आशिशाती चली जाएगी और इसके बाद आपके परिवार में बढ़हत्री और तरक्की आएगी यशाया साथ अध्याय उसका बाइस पद विवस्था विवरण एक अध्याय उसका ग्यारपद व्य बढ़ोत्री हजार गुना बढ़ोत्री होगी जार गुना प्रज़ दूर्ब की श्तुति हो हजार गुना घजार गुना आप सभी अपने हाथ उठाकर विश्वास के साथ कहे हँए हजार गुना हजार गुना I am receiving हजार गुना मैं हजार गुना प्राप्त कर रहा हूं Amen Amen When does this come? यह कब आएगा When you experience the love of Jesus जब आप येशु के प्रेम का अभव करेंगे When you open your heart to Jesus and say I want to experience your love in my life here afterwards Lord जब आप अपने हुरदय को खोल कर येशु से कहेंगे प्रभू अब से मैं अपने जीवन में आपके प्रेम को अनभव करना चाहता हूं There was a poet in a king's court एक राजा के दरबार में एक कवी था He had great talent of poetry और उसके पास कावे की महान कला थी Just like we had the rap song with all the poetic rhymes बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने rap संगीत को सुना जिसमें काव्यात्मक तुकबंदी थी और ये कवी बहुत ही प्रतिभाशाली था और राजा पर कवीताएं लिखता था और ये जो कवी था वै परमेश्वर पर विश्वास करता था और जानते हैं वै अपने परमेश्वर की उपासना किस प्रकार से करता था वै अपनी टांगों को अपने घर की चट के साथ बांता और उल्टा लटक जाता और इस प्रकार से वै अपने परमेश्वर की उपासना करता था उसका मानना था कि मैं कैसे उस भूमी पर अपने पैर रखकर खड़ा हो सकता हूं जहां पर मेरा इश्वर अपने पैर रखकर खड़ा है इसलिए मैं उल्टा लटक कर अपने इश्वर की उपासना करूंगा वै अपने इश्वर के लिए बहुत श्रद्धा रखता था और पवित रहता था और परमेश्वर ने उसे देखा और फिर एक दिन क्या हुआ कि वै राजा के दर्बार में जा रहा था और वै अपनी कविताएं सुना रहा था और उसका हरदय अपने परमेश्वर के साथ जुड़ा हुआ था और तभी अचानक क्या हुआ कि दिन के समय खुले आसमान में बादलों के बीच में उसने एक व्यक्ती को देखा जो क्रूस उठाए हुए था और उसका लहू बह रहा था और उसका लहू उसके चहरे पर से बह रहा था लेकिन ऐसे में भी उस व्यक्ती के चहरे पर सब लोगों के लिए भरपूर प्रेम दिखाई दे रहा था और जब इस व्यक्ती ने उसे देखा तो इस कवी ने अपने हुर्दे में बहुत गहरे प्रेम को महसूस किया बहुत शांती को महसूस किया बहुत बहलाई को महसूस किया और उसने कहा वे कौन है मैं अपने जीवन भर डरते और कांपते हुए अपने इश्वर की उपासना करता आया हूँ लेकिन जब मैं इस व्यक्ति को देखता हूँ तो वे अपने प्रेम को मेरे हृदय में प्रकाशित कर रहा है मुझे लगता है कि मैं पहले से ही उसका बेटा हूँ मुझे महसूस होता है कि वै मेरा वै पिता है जो मुझसे बहुत प्रेम करता है और वै सब लोगों से पूछने लगा कि सलीब उठाए हुए यह कौन व्यक्ति है और किसी ने उसे बताया कि वै येशु है वै वही है जो परमेश्वर है और मनुष्य के रूप में वै संसार में आया उसी ने तेरे पापों को अपने उपर उठा लिया और उसने तेरे प्रती अपने प्रेम के कारण एक बलिदान बन कर तेरे पापों के लिए दंड चुकाया और उस दिन वै प्रभू के सामने जुक गया और उसने कहा येशु मुझे तेरी आवश्चक्ता है मैं तेरे प्रेम का अनुभव करना चाहता हूँ और उसने अपना जीवन येशु को दे दिया और उसका जीवन बदल गया और उसके अंदर एक नया हुर्दय आ गया और उसके अंदर से प्रेम बहने लगा और पूरा देश बदल गया राजा का जीवन बदल गया और प्रेम ने सब लोगों को अपनी आगोश में ले लिया जब ये व्यक्ती प्रेम के उस प्रभू के बारे में कविताएं सुनाने लगा तो इससे सब का जीवन बदल गया और उसने कुछ बहुत ही महान गीत गये आज भी मेरे प्रिये दोस्तों येश्व यहां पर उपस्तित है वे आपके पास खड़ा है वे आपके पास खड़ा है वे प्रेम से भरा हुआ है प्रेम से भरपूर है वे कहता है मेरे बेटे मैं तुझसे प्रेम करता हूँ मेरी बेटी मैं तुझसे प्रेम करता हूँ मेरी बेटी मैं तुझसे प्रेम करता हूँ और मैं चाहता हूँ के तू इस संसार में प्रेम का अनुभव करे तू ने उस तबाही को देखा है जो शैतान तेरे जीवन में लेकर आया है मेरे बच्चे तूने केवल इस संसार में अकृतिध्यता को देखा है तूने इस संसार के श्रापों को देखा है लेकिन अब मैं येश्व ये चाहता हूँ के इस संसार में तू मेरे प्रेम का अनुभव करे क्या आप कहेंगे येश्व मैं अपने हृदय को तेरे सामने खोल रहा हूँ आप मेरे हृदय में आएं मेरे जीवन में आएं और जब आप इसी समय अपने हृदय को खोल कर येश्व को पुकारेंगे तो येश्व कहता है जब तु अपने हर्दय को खोलेगा तो मैं तेरे हर्दय में आऊंगा मैं तुझ से प्रेम करूँगा मैं तुझे अपने लहू से धो दूँगा और तेरे जीवन में से प्रत्यक पाप को दूर कर दूँगा और तुझे अपनी संतान बनाऊंगा आप मेंसे कितने लोग हैं जो येशु की संतान बनना चाहते हैं तो अपना हाथ उठा कर येशु को दिखाएं और उससे कहें प्रभू मुझे तेरी आवश्यक्ता है अपनी आखों को बंद करें अपने हुर्दयों को खोल ले और उससे कहें प्रभू मुझे तू चाहिए मैं तेरे प्रेम का अनुभव करना चाहता हूं मेरे हुर्दय में आएं सब लोग पुकारें इसी समय येशु आपके अंदर आ रहा है वे आप से प्रेम करता है और वे चाहता है कि आज से आप इस संसार में प्रेम प्रेम और प्रेम का अनुभव करते चले जाएं आप बहुत रो चुके हैं आप बहुत रो चुके हैं आप बहुत रो चुके हैं वे प्रभू जिसने आपके लिए अपना लहू बहाया कि आप अपने सारे पापों से चुड़ाए जाएं आप सारे पापों से शुद्द किये जाएं वे आपके अंदर आ रहा है उससे बात करें उससे बात करें भूल जाएं कि आपके पास कौन ख़ड़ा है तो कहें प्रभु मैं अभी से शराब पिना छोड़ता हूं तो कहें प्रभु मुझे खेद है, मुझे क्षमा कर इस ही समय वे आपको शुद कर रहा है अपने लहू येशु मसी के लहू से शुद्ध कर रहा है हर अपराद बोध आपको छोड़ कर जा रहा है पाप का प्रतेक अपराद बोध आपको छोड़ कर जा रहा है आप अपने हाथों को नीचे कर सकते हैं लेकिन इसी समय अपने हर्दे को खोल कर येशू को पुकारे हैं। इस समय आप येशू का अनुभव कर रहे हैं। और इसी समय परमिश्वर आपके हर्देओं में प्रोवेश कर रहा है। येशू आपके अंदर आ रहा है। येशू आपके अंदर आ रहा है। आमीन येशु आ रहा है इसी समय अपने हर्दे को खोल कर उसकी स्तुति करें आनंदित हों क्योंकि वे आपके हर्दे में आ रहा है इसी समय परमिश्वर का प्रेम आपके अंदर बह रहा है पिता प्रत्येक पाप और पाप की प्रत्येक अभिलाशा येशु के नाम में इसी समय उन्हें छोड कर चली जाए पाप के कारणाने वाला प्रत्येक भै उन्हें येशु के नाम में छोड कर चला जाए प्रभू उन्हे अपने लहु से धो दे प्रत्येक जन को उसी लहू से धो दें जो आपने क्रूस पर बहाया इसी समय प्रत्येक लत चली जाए मेरे प्रिये दोस्तों अपने सिग्रेट के पैकेट नशेली दवाईया शराब और कामुकता की बातों को अपने जीवन से निकाल फेंके और कहें प्रभू मुझे ये सब नहीं चाहिए मुझे येशु चाहिए अपने दुष्टता के मारगों से मुड़ा आए और लोगों से प्रेम करना शुरू करें येशु से अनुग्रे मांगे वै इसी समय आपके अंदर आ रहा है इस समय जब आप अपने परिवार के लोगों के लिए पुकार रहे हैं तो वै उनके जीवनों को बदल रहा है आपका पती इस समय जहां भी है उसका जीवन बदल रहा है जब आप परमिश्वर को पुकारेंगे तो येशु का लहु उसके प्रेम के द्वारा आपके जीवन साथी के जीवन को बदल देगा चलें उसकी स्थूति करें प्रभू की शुद करने की सामर्थे के लिए उसकी स्थूति करें कहें धनवाद येशु मुझे शुद करने के लिए पिता प्रतेक जन को दो दे हमें प्रतेक पाप से शुद करें येशु के नाम में येशु के नाम में प्रभू आपने ये कर दिया इसके लिए आपका धनवाद हो हम सारी महिम आपको देते हैं हम सारी महिमा आपको देते हैं। बस प्रभू की स्कूदी करें। अपने हाथों को उठा कर कहें, धनवाद येशू। धनवाद येशू। धनवाद येशू। आप मेरे पिता हैं। मेरे हुर्दय में आने के लिए आपका धनवाद हो। आपके हुर्दय में कुछ अद्भुत हो रहा है परमिश्वर का प्रेम इसी समय आपको भर रहा है अब से आप सब लोगों से प्रेम करने पाएंगे और लोग आप से प्रेम करेंगे धनवाद ये शुव आमी आमी आप येश्व की संतान है अब आप जीवते परमिश्वर की संतान है जब आप वापिस जाएं तो अपने घर की सफाई करें अपने फोन की सफाई करें अपने मोबाइल फोन की सफाई करें हर तरह की गंदगी उसमें से निकल जानी चाहिए अपने कंप्यूटर की सफाई करें अपने रिष्टों की सफाई करें पतियों अपनी पत्नियों के पास वापिस जाएं और उनसे प्रेम करें पत्नियों आप अपने पत्नियों से प्रेम करें उनका आदर करें बच्चो आप अपने माता पिता का अदर करो और अपने घर में प्रेम का अनंद लो येशू आपके साथ आ रहा है ताके आप उसके प्रेम का अनंद ले सकें कि आपको इस बात पर विश्वास है कहें मुझे विश्वास है धन्यवाद येशू धन्यवाद येशु मेरे साथ आने के लिए उसने मुझे बताया है कि आने वाले दिनों में आप उसके प्रेम को बहुत ही सामर्थी रीती से अनुभव करेंगे यदि आपके पास येशु है तो आप हर समय प्रेम को अनुभव करेंगे जब आप अपने गाउं वापिस जाएंगे अब से आप येशु के प्रेम का आनंद उठाएंगे स्वर्ग दूत आपके चारों और रहेंगे और आज से आपका परिवार आपके साथ प्रेम करने लगेगा आपके कारे के स्थान में आप एक बदलाव को देखेंगे लोग आपसे प्रेम करेंगे आपके कारोबार में लोग आपसे प्रेम करेंगे आपके गाहों में लोग आपसे प्रेम करेंगे क्योंकि आप येशु से प्रेम करते हैं और येशु आपसे प्रेम करता है जब आप वापिस जाकर अपनी सेवकाई को करेंगे तो आपके प्रती ऐसा प्रेम और आदर दिखाया जाएगा जो अब तक आपने अनुभव नहीं किया है आपका हृदय व्याकुल ना हो आप इस प्रकार से प्रेम का अनुभव करेंगे जैसा अब तक आपने नहीं किया है पवतरात्मा ने मुझे बताया आप में से बहुत सारे लोग परमिश्वर की और मुड़े हैं और धार्मिक्ता का जीवन जीते आ रहे हैं लेकिन आपको अपने समाज से अब तक येश्व के कारण प्रेम नहीं मिला है येश्व ने मुझे बताया परमिश्वर का प्रेम उंडेला जाएगा यदि आपको विश्वास है तो जोर से येश्व के लिए हालेलुया बोलें और कहें धनवाद प्रभू आमीन आपने दो बार हालेलुया कहा इसलिए आपको दुगुना भाग मिलेगा आमीन मैं केवल आपके साथ मिलकर प्रार्थ न करने के लिए यहां आया हूँ केवल येश्व ही है यदि मैं आप सब पर भी अपने हाथ रख पाऊँ यदि मैं पॉल दिना करन के रूप में स्वयम यह करूँ तो यह व्यर्थ होगा लेकिन हम सब येश्व के प्रेम की ओर देख रहे हैं वैं आपके पास उपस्तित है इसी समय वैं आप पर उतर रहा है मैं गीता नामक एक व्यक्ति को देख रहा हूँ आप रात को सो नहीं पाती दुष्ट आत्माएं आपको तंग कर रही हैं लेकिन इसी समय आप अपनी आत्मा में प्रभू के प्रेम को इस प्रकार से अनुभव कर रही हैं जैसा अब तक आपने नहीं किया एक महान आनन्दा आ रहा है और यह इसलिए है क्योंकि येश्व आपके हुरदय में आ रहा है हाँ आपके कृशी के काम में महान वृद्धी होगी आपके पुरुखाओं के कारण जो लहू का प्राद बोध आपके परिवार के ऊपर है येश्व इसी समय उसे क्षमा कर रहा है और येश्व मसी आपको प्रतेक श्राप से आजाद कर रहा है येश्व यहाँ उपस्तित है मैं एक नौजवान को देख पा रहा हूँ उनका नाम नितिन है आप यहाँ पर इस भीड में है आप आत्म हत्या करने के बारे में सोच रहे हैं जब आप इस सभा में आए तो आपने कहा कि इस दुनिया में मेरी सहायता करने वाला कोई नहीं है परंतु नितिन अब आप परमेश्वर के प्रेम को अपनी आत्मा में उतरते हुए अनुभव कर रहे हैं हाँ दुष्ट आत्मा आपको छोड़ कर जा रही है और येशू आ रहा है येशू आ रहा है जिन्होंने आपको त्यागा परमेश्वर आपको आशिश देगा और आप उनके लिए एक आशिश बनेंगे हाँ आपको नौकरी मिलेगी और आप जरूर तरक्की करेंगे एक दिन आपका अपना व्यवसाय होगा परंतु इस समय परमेश्वर का प्रेम आपके अंदर बह रहा है यह अनुग्रे प्रतेक जन पर उतर रहा है येश्व जीवन भर आप उसे अपने साथ रख सकते हैं और जब वे आपके अंदर आता है तो वे आपको आशिश देने लगता है एक एक करके उनके जीवन में आशिशों की शुरुआत हुई और वे आपको बढ़ाता है वे आपके अंदर बढ़ता चला जाता है हाँ यही है परमेश्वर का हुरुदय विशेश कर भजन सहिता 115 और उसके 14 पद में बाइबल यह कहती है परमेश्वर तुम्हें और तुम्हारे बाल बच्चों को बढ़ाएगा परमेश्वर की आशिश आपके बच्चों पर आ रही है और वे बढ़ेंगे और महान उचाईयों तक पहुँचेंगे यदि आप भजन सहिता 127 और उसके 4 पद को पढ़ें यदि आप बाँज हैं तो परमेश्वर आपको संतान की आशिश देगा और यदि आपके बच्चे हैं और वे विद्रोही हैं और जीवन में असफल हैं तो आज से ही परमेश्वर उनके हरुदेओं को बदल देगा और वे परमेश्वर की और से आपके लिए प्रतिफल बन जाएंगे आप यह कह पाएंगे कि मेरा बच्चा इतना बदल गया है कि वह परमेश्वर की और से मेरे लिए के नाम है एक प्रतिफल है मैं बहुत आशिशित हूँ आज से ही ये आपके साथ होने जा रहा है आप और आपके बच्चे आशिशों सहित बढ़ते चले जाएंगे और मैं इसी समय प्रतियेक बांज कोख को ये आज्या देता हूँ कि येशु के नाम में इसी समय अपने अंदर बच्चे को ग्रहन करे कि आप सब कहेंगे आमीन बच्चों के जीवन बदल जाएं और ये शाया चौवन और उसके तेरा पद में परमेश्वर के प्रेम के दौरा आपके बच्चों की पढ़ाई में उन्हें बड़ी शान्ती होगी लूका दोस के बावन पद के अनुसार हे युवाओ तुम आज से ही बुद्धी और डील डॉल में बढ़ते चले जाओगे और भजन सहिता 112 और उसके एक और दो पद के अनुसार ये बच्चों तुम देश में सामर्थी होगे ये शाय चवालिस और उसके तीन पद के अनुसार तुम आशिश पाओगे और उत्पत्ती सत्रा दिहाई उसके साथ पद के अनुसार प्रिय बच्चों परमेश्वर आपके साथ एक वाचा बांध रहा है परमेश्वर का हाथ जीवन भर आपके उपर बना रहेगा पिछले साल जब मैं किसी दूसरे देश में गया तो किसी ने वहाँ पर मुझे और मेरी पतनी को रात के भोजन के लिए अपने घर में आमंत रित किया वहाँ पर एक पासबान आये वह दक्षणी अमरीका से थे और वो मुझे बिलकुल नहीं जानते थे और जैसे ही उनोंने मुझे देखा उनोंने कहा आप विशेश हैं आप विशेश हैं आप परमेश्वर के लिए विशेश हैं और फिर उन्होंने कहा ऐसा इसलिए है क्योंकि परमेश्वर ने आपके परिवार के किसी जन के साथ वाचा बांदी है उसने आपके परिवार के किसी जन के साथ ये वाचा बांदी है कि आपको परिवार सहित प्रेम करेगा क्योंकि आपके परिवार के उस जन्ने परमेश्वर के साथ ये वाचा बांधी कि वै उससे प्रेम करेगा उसके पीछे चलेगा और उसकी सेवा करेगा और उन्होंने कहा कि वै वाचा कभी नहीं तूटेगी पीड़ी पीड़ी तक परमेश्वर आप के साथ और आप के बच्चों के साथ बना रहेगा और आप एक आशिश है मुझे बहुत प्रोचाहन मिला क्योंके मेरे पिता भाई दिनाकरन ने परमेश्वर के साथ वाचा बांधी थी 1967 में 20 जुलाई के दिन उन्होंने येश्व के साथ वाचा बांधी और येश्व ने उनके साथ वाचा बांधी मेरे पिता ने कहा प्रभू मैं तेरी सेवा करूँगा जब येशु ने उनसे पूछा के क्या तू मेरी सेवा करेगा तो उन्होंने कहा हाँ प्रभू मैं आपकी सेवा करूँगा लेकिन एक शर्ट है मेरे प्रभू येशु मैं केवल तभी आपकी सेवा करूँगा यदि आप मुझसे ये वादा करें कि मैं जहां पर भी जाऊं आप मेरे साथ चलेंगे और परमेश्वर ने उस वाचा पर मोहर लगा दी और येशु ने मेरे पिता से भी उस वाचा पर मोहर लगवाई 38 साल तक जब तक मेरे पिता जीवित रहे येशु ने कभी उन्हें छोड़ा नहीं और त्यागा नहीं और जब मेरे पिता जी की मृत्यू हुई येशू पवत्रात्मा के द्वारा मुझसे मिलने के लिए आया और उसने मुझसे भी ये वाचा बंधुआई के मैं संसार में उसकी इच्छा को पूरा करूँगा और फिर उसने हमारे बच्चों के साथ वाचा बांदी है मेरे दोस्तों अपने बच्चों के भविश्य को लेकर डरे नहीं चिंतितना हों जब आपने अपना जीवन येशू को दे दिया है तो पीडी पीडी तक येशू आपके साथ रहेगा आपके परिवार के साथ रहेगा और येशाया आठ और उसके अठारा पद के अनुसार आपका परिवार चिन और चमतकार होगा और परमेश्वर का वचन और परमेश्वर का आत्म आपके बच्चों पर और आगे उनके बच्चों पर बना रहेगा आज की रात वे अनुग्रे आपके बच्चों पर और आपके बच्चों के बच्चों पर आ रहा है और पासबानों आपके आत्मिक बच्चों के ऊपर भी वे अनुग्रे आ रहा है हाँ आपके जीवन में और आपकी सिवकाई में परमिश्वर का अनुग्रे आ रहा है और बढ़ोत्री आ रही है और प्रतेक आशिश आपको मिलती जाएगी और ये अनुग्रे आप में से प्रतेक जन के परिवार पर पीडी पीडी तक बना रहेगा आप में से बहुत से लोग हैं जो पीडियों के श्रापों को लेकर चिंतित रहते हैं लेकिन येशु ने क्रूस पर प्रतेक श्राप को नाश कर दिया है और इसलिए आने वाले दिनों में आपकी पीडी पर आशिश आशिश और एक के बाद आशिश ही होगी मैं अग्या देता हूँ के येशु के नाम में आप इस पीडियों की आशिश को ग्रहन करें बच्चो अपनी आशिशों में आप हजार गुना बढ़ोत्री को ग्रहन करें आज रात प्रत्येक शराप टूट चुका है परमिश्वर के साथ वाचा में प्रवेश करने से रोके रखा था, आज रात उस सब को नाश किया जा रहा है, धनवाद येशू, धनवाद येशू, धनवाद येशू, शैतान आपके बच्चों को या आपके नाती पोतों को कभी भी चुरा नहीं सकता, क्योंकि आपके बच्चे वाचा की आशिश के आधीन हैं, मैं परमिश्वर की महिमा को आपके बच्चों पर और आपके बच्चों के बच्चों पर उतरते हुए देख रहा हूँ, जब आप अपनी कलीसिया में वापिस जाएंगे तो आपकी कलीसिया का प्रत्येक सदस्य हजार गुना बढ़ोत्री को पाएगा, आत्मिक सामर्थे के साथ, आत्मिक सामर्थे के साथ, सांसारिक आशिशे, एक के बाद एक घर मिलेगा, और प्रत्येक घर परमेश्वर का घर बन जाएगा, और परमेश्वर आपके बच्चों को समरुद्धी देने जा रहा है, और बाइबल कहती है, दूसरा पत्रस तीन अध्य है उसके अठारा पद में, आप परमेश्वर के अनुग्रह में बढ़ते चले जाएंगे, येश्व के ज्यान में बढ़ते चले जाएंगे, आप उसे देखेंगे, परमेश्वर कहता है, प्रेरितों के काम दो अध्याए उसके 28 पद में प्रेरितों के काम दो अध्याए के 17 पद में योईल 2 उसके 28 पद में अंतिम दिनों में मैं अपना आत्मा समस्त शरीरों पर उंडेल दूँगा और आपके बेटे और बेटियां भविश्यवाणियां करेंगे हाँ भविश्यवानी का वै अभिशेक जो आपको भविश्यवानी की आशिशों में ले चलता है आप पर उतरने जा रहा है भविश्यवानी की आशिश ही वै आशिश है जो बढ़ोत्री बढ़ोत्री और बढ़ोत्री की आशिश है एलिया भविशवक्ता ने कहा हे विदवा मेरे लिए आटे की एक रोटी बना करला लेकिन उसने कहा कि मेरे पास थोड़ा सा आटा और थोड़ा सा ही तेल है और मैं उसे खाऊंगी और उसके बाद मर जाऊंगी मैं और मेरा बेटा उसे खाएंगे और इसके बाद हम मर जाएंगे परन्तु एलिया ने भविश्यवानी का वचन बोला और उसने कहा पहले मेरे लिए वैरोटी बना करला और इसके बाद तेरा आटा और तेरा तेल कभी खत्म नहीं होगा उसने परमेश्यवार के भविश्यवानी के वचन का पालन किया और भविश्यवानी की आशिश की बढ़त्री शुरू हो गई परिवार में आशिशों की बढ़त्री शुरू हो गई उसके बेटे की मृत्यू नहीं हुई उसका बेटा मरा नहीं परंतु वे जीवित रहा और राजा ने इसके बारे में सुना और उस परिवार को आदर दिया आपके बच्चे उंचाईयां हासिल करेंगे और बड़े-बड़े सरकारी ओहदों तक पहुँचेंगे क्योंकि वे यूसिफ के समान बनकर राजाओं के सामने भश्यवाणिया करेंगे आप बताएंगे के अनाज कैसे पैदा करना है और देश को कैसे बचाना है और आप जो युवा हैं परमेश्वर भविश्यवानी के अभिशेक के द्वारा आपको बताएगा के और ज्यादा आनाज कैसे उगाना है, और ज्यादा पानी का कैसे प्रबंद करना है, देश को और ज्यादा तरक्की की राह पर कैसे ले जाना है जब आप भविश्यवानी के द्वारा समस्याओं के लिए परमेश्वर का हल बताएंगे तो आप यूसफ के समान उच्छे किये जाएंगे और देश के शासक बनेंगे यही वो भविश्यवानी का अभिशेक है जो इसी समय आप पर आने वाला है और आप बढ़ते चले जाएंगे आप रुत्बे में बढ़ेंगे परमेश्वर के लोग उचे किये जाएंगे और देश के उचे उचे होदों तक पहुँचेंगे आप में से कितने लोग हैं जो भविश्यवानी का अभिशेक चाते हैं आप में से कितने लोग भविश्यवानी का अभिशेख पाना चाहते हैं परमेश्वर की सामर्थ है महिमा पूर्ण तरीके से आप पर उतरने जा रही है मैं इसी समय आप के लिए प्रार्थ ना करूँगा आप अपने हाथ नीचे कर ले प्रभू ने मुझे बताया आपके जीवन में रुत्बे और आधर को लाता है आज रात आप में से प्रतेक जन पर उतरने जा रहा है और आप दूसरों के लिए प्रार्थ ना करेंगे और आपकी भविश्यवानी के दुआरा और बहुत सारे लोग आशिश पाएंगे जिस प्रिकार से एलिया ने उस विद्वा के लिए प्रार्थ ना की और उस विद्वा ने और उसके परिवार ने आशिश पाई यही पर जलंधर में ही हमारा येशु बुलाता है प्रार्थ ना भवन है आप वहाँ पर जाकर दूसरों के लिए पर्मेश्वर की योजना की भवश्यवानी कर सकते हैं प्रबू होने दे आपकी आशिश उनके घरों में बहने पाए उनके हरदेौं में बहने पाए और इसी समय उन्हें भर दे प्रत्येक श्राप येश्यू के नाम में गायब हो जाए और पीडियों की आशिशाने पार प्रत्येक जन अपने हर्दे को खोल कर प्रभू की स्तुति करे इसी समय आशिशों की बढ़ोत्री आने जा रही है उसकी स्तुति करे भवश्यवानी के अभिशेक के बिना आप इस दुष्ट संसार में जीवित नहीं रह सकते वही आत्मा जो यूसफ और दानियल पर था इसी समय आप पर भी आ रहा है इसी समय पवत्रात्मा आ रहा है अपने मूँ को खोल दे और अपनी आत्माओं को खोल कर परमेश्वर के सामने पुकारे प्रभू यह सभासमाप्त हो रही है मैं भवश्यवानी के अभिशेक के बिना वापिस नहीं जाना चाहता मैं चाहता हूँ के तू मुझे पवत्रात्मा से भर दे चले पुकारे सब लोग पुकारे पती और पत्निया पुकारे एक एक परिवार पुकारे जैसे येश्व यहां मंच पर मुझे से बात कर रहा है वह चाहता है के वह आकर आप से बात करे आप येश्व को अपने साथ ले जा सकते हैं जब प्रभू पवत्रात्मा आपको अपनी उपस्तिती से भरेगा चले आप नई भाशाओं में बोले पवत्रात्मा की भाशाओं में बोले इसी समय भर जाएं दुष्टात्मा येश्व के नाम में निकल जाओ शारिजर कात्मा येश्व के नाम में निकल जाओ आप पवत्रात्मा से भर जाएं सब को भर दें प्रभू them enjoy your love, let them see visions now, let them prophesy, make them speak in God's tongues in Jesus name, come on praise the Lord, the Holy Spirit is filling you now, open say thank you Lord, rejoice in your heart, rejoice, rejoice, that God is coming into you now, God is coming into you now, the Holy Spirit is coming into you now, in Jesus name, in Jesus name, the devils are running now, failure is running now, sorrow is running now, losses are running now, God is coming into you, are you not happy, open your mouth and praise the Lord, come on praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, say I am a useless person, but you are filling me, Almighty God, thank you, thank you Lord, thank you Lord, come on praise Him, jump with joy, jump with joy, dance in the presence of God, you are becoming the prophet of the living God, you are becoming the prophet of the living God, prophetess of the living God, Lord touch their spirits, let them prophesy, let them prophesy, let them of the prophetic anointing flow, let the prophetic anointing flow, let the spirits be connected to God's spirit now, he that is joined with the Lord is one spirit with the Lord, she that is joined with the Lord is one spirit with the Lord, God's spirit is coming and joining with your spirit right now, God's spirit is coming and joining with your spirit now, your spirit is being set on heavenly fire, with love for Jesus, love for Jesus, love for Jesus, Jesus, sin is leaving, pleasures are leaving, pleasures are leaving, joy is coming into your heart, the joy that the Lord has for you, come on, laugh and laugh and laugh with joy, say Jesus loves me, I am so blessed, I am not an orphan, my Lord Jesus has come to me, my sorrow is turning into joy, my sorrow is turning into joy, Father make them speak in new tongues, tongues of joy, tongues of joy, tongues of God, let them prophesy, everybody in this ground, make everyone prophesy to Punjab, to India, to our family and to the place of work, let the nation be blessed through everyone here, let the rulers of Punjab be blessed through everyone here, let the children, the young people rise up as Daniels and Josephs and Estes and Deborahs, they are lips are on fire now, full of the Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Father, as you are asking me to pray, I pray for the young people who need to get married Lord, let them have God-fearing prosperous spouses in Jesus' name coming to them this month itself, in the name of Jesus, I pronounce this blessing into their lives, build their homes, build their homes, build them into homes, and give them a wonderful family life, save every member of the family as they prophesy, let there be joy in every home, covenant blessing in every home, I pray for everyone who needs a job, not just an ordinary job, but a job provided by God, no more debts, I release them from that curse of debt, let them prophesy and receive God's provisions every day, it's coming my friend, as Elijah prophesied and the woman obeyed, prophetic blessing came upon the family, the blessing of increase is coming, in the name of Jesus, let it come upon them, A little one become a thousand, माश्याल बरानी संतिल बरानी, we give you all the glory, हम सारी महिमा आपको देते हैं, एक महान चुटकारा सब के जीवन में आ रहा है, मैं सारी कलीसियाओं के लिए प्रार्थना करता हूँ करूँ, उन में महान बढ़ोत्री आने पाए, हर कलीसिया में एक के बाद एक चमतकार होते चले जाएं, प्रभू पंजाब की प्रत्येक सिवकाई के लिए मुझे दो बातें बता रहा है, आप अपनी सिवकाई में येशु के पुनुरुथान की सामर्थे को इस रीती से देखने जा रहे हैं, जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं देखा, धनवाद येशु, और वे युवा जो प्रभू के पीछे चलते हैं, येशु से प्रेम करते हैं, वे उठेंगे और महान उचाईयों को चुएंगे, क्या आप इस आशिश के लिए प्रमेश्वर का धनवाद करेंगे? क्या आप इस आशिश को ग्रहन करेंगे? जैसे पवत्रात्मा मुझे अगुआई कर रहा है, मैं अबंतिम प्रार्थ ना करूँगा, प्रत्य एक ऐसा व्यक्ति जो बिमार है, अपना हाथ अपनी चाती पर रखेंगे, यदि आप पती पत्नी के रूप में यहां पर आए हैं, तो एक दुसरे का हाथ थामें, यदि कोई व्यक्ति अपने लिए प्रार्थ ना नहीं कर सकता, तो आप उस पर अपना हाथ रखें, अब हम विश्वास करेंगे के प्रभू हमारे अंगों को और हमारे शरीरों को चंगा कर रहा है, पॉल दिनाकरन की प्रार्थनाओं के कारण नहीं, पॉल दिनाकरन केवल धूल और मिट्टी है, केवल एक मनुष्य है, लेकिन येश्व हमारी सभी बिमारियों को चंगा करने के लिए पहले ही अपना लहू बहा चुका है, और अपने पूरे शरीर में घावों को जहल चुका है, येश्यू के घावों की ओर देखें, एक स्पर्ष येश्यू के घावों का एक स्पर्ष हमें चंगा कर सकता है, वै आपके हुर्दय में है, वै आपकी देह में जो पवित्रात्मा का मंदिर है उठ खड़ा हो रहा है, अब येश्यू से अपनी चंगाई के लिए उस पर विश्वास करें, प्रभू येश्यू, हम येश्यू के नाम में प्रार्थना करते हैं, आपने कहा है कि मेरे नाम में तुम जो भी मांगो, मैं उसे करूँगा, जहाँ प्रभू का आत्मा है, वहाँ आजादी है, अब हम सब को हमारी सभी बिमारियों से और कमजोरियों से आजाद करें प्रभू, प्रतेक व्यक्ति के अंग येश्यू के नाम में ठीक हो जाएं, वह प्रतेक अंग जो मर चुका है, येश्यू के नाम में फिर से जीवित हो जाएं, बस आप उसकी स्तूती करें, इसी समय ऐसा हो जाएं, फिर से आपके अंगों में जीवन वापिस आ रहा है, बस प्रभू की स्तूती करें, आपके अंगों में जीवन वापिस आ रहा है, क्योंके येश्यू आपको चंगा कर रहा है, पवत्रात्मा आपको जीवित कर रहा है, चलें अपना मूँ खोल कर उसकिस्तुति करें येश्यू के नाम में प्रतेक, अंकी प्रतेक, दुरबलता जाती रहे हैं चलें उसकिस्तुति करें बस उसकिस्तुति करें ऐसा हो रहा है विश्वास करें और उसकिस्तुति करें येशू आपको चंगा कर रहाए कोई भी व्यक्ती विशेश नहीं है हम सब येशू के लिए विशेश है उसने सब के लिए अपना लूब भाया है चलें उसके लिए और भिष्वास के साथ उसके तोदी करें कहें prabhu yeshu आपने मेरे गूर्दे को चंगा किया आपका धनवाद हो my liver is healed मेरा जिאtain चंगा हो चुका है my uterus is healed मेरा गर्भाष चंगा हो कंगा है my eyes are healed मेरी आखे चंगा हो चुका है my brain is healed मेरे दिमाग चंगा हो चुका है my organs are healed मेरे अंग चंगे हो चुके है मेरा पीट का दर्द चंगा हो चुके है Whatever you need, ask God and say thank you Jesus Receive the healing in Jesus name Thank you Lord You are healing everybody now Every year is opening right now Receive the life of Christ From head to foot you are healing everybody Lord And now you evil powers You witchcraft powers You powers which have come into the bodies of the people because of their old sins I command you in Jesus name Leave the organs of the people Leave the minds now Be healed you organs in Jesus name Every cancer, every tumor be healed in Jesus name New skin come Thank you Lord for doing it Come on, clap your hands and praise the Lord Try to do what you could not do before Jesus has healed you Jesus has healed you Raise your hands and praise the Lord Praise the Lord Praise the Lord Miracles are happening Jesus is coming with you Jesus is coming with you Thank you Lord Thank you to God Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you झाल झाल